मेरा नाम है संकेत आप देख रहे हूं मोईजीन और आज हम बात करने वाले सोल फिल्म के बारे में जिया दोस्तों यह डिजनी हॉट स्टार पे रिलीज हुई है जो कि एक फैमिली एंटरेंडमेंट मूवी है दोस्तों पहले बात करते हैं पिक्सार की तो पिक्सार एक एनिम चीजे हमेशा हमें सिखाते आता है और हमें देते भी आया है चाहे आप बात कर लो एक टीन के डिबबे की जो एक रोबोट है जो कि प्यार के बारे में और प्यार का मतलब हमें समझाता है और किस तरह से मिल जूल के रहना है वो भी हमें सिखाता है एक दम इजी वे में करो तो चलिए चलते हैं सोल मोई का एक्स्प्लेनेशन तो लेट्स बिगिन कहानी फोकस करती है जो गाडनर पे जो होता है स्कूल में एक म्यूजिक टीचर और उसे लगता है कि वो फस गया है इस पूरे पूरे लाइफ के जंजाल में जहाँ इसके जीवन में कुछ अलग नहीं हो रहा है बस एक नोकरी चल रही है और बस वही चल रहा है पर उसका सपना होता है कि वो एक जाज आर्टिस्ट बने बहुत बड़ा उसकी लाइफ का ये दोरोतिया विल्यम्स का जहां जो जाता है और दोरोतिया को इंप्रेस करता है और ऑन स्पोर्ट जॉब पाता है जो के खुशी का ठीकाना नहीं होता है और अब उसे प्रिपेर होना है उस फर्स परफॉर्फॉर्मेंस के लिए जो उसी रात होने वाला है पर वो इतने पहले ही उसकी मोत हो चुकी है यहां जहां से हो कोशिश करता है और वह जया गिरता है। यानए grill और jurid vois ये कईसा है। तो train and family टौने के बात प्रशा है He or a day before यहां आज फोल्म जन्म लेता है और रध पे जाता है यहां उसका जन्म होता है और फे इस ऐसा the लेट बीफोर की वाली जगा रहती है, जहां उससे मिलती है जेरी, जहां पर सभी सोल काउंसलर का नाम जेरी ही होता है, वहां पर ये कोइंसिडन्ट है एक तरह से, जो की अर्थ पर भेजे जाने वाले यंग सोल को तैयर करती है, फिर जो एक सोल ट्रेनर के रूप में खड़ हो जाता है, जहां उसे दे दिया जाता है बाइस साल का सोल, जो की अर्थ पे अब तक लाइफ बिताने की वज़ा नहीं ढून पाया है, और उसे वो स्पाक नहीं मिला है, जबकि उसे अर्थ पर जाना ही नहीं है, एक्चॉल में वो पक चुका है, यानि इसका नाम होता है यानि नमबर और बाइस साल का भी होता है, तो उसका ये नाम होता है तो उसे अर्थ पर जाना ही नहीं है, एक्चॉल में ये लड़की है, बाइस नाम की, ये सोच के जो उसे बताता है कि तुम तुमारा जो बैच है, जो की कंटीन्यू बैच अगर पाच ओ के पाच ओ आने के लिए तो जो उसे बोलता है कि तुम ये पास मुझे दे देना तो मैं चले जाओंगा और मैं मेरे अर्थ पे मेरी जो बची खुची जिंदगी है वो गुजार लूँगा मेरा एक ड्रीम कम टू हो जाएगा याने ड्रीम कम्प्लिट कर लूँगा मैं जो कि बहुत भूम फिर के उसी के पास आने वाला है तो ये दोनों निराश हो के फिर से चले जाते है दज जोन में जो की खुए हुए सोल की जगा है जहां 22 मिलता है मून विंड से जो की लॉस सोल को बचाने में का काम करते रहता है जो उसे मदद करने के लिए राजी हो जाता है जहां वो देखते है कि जो कोमा में है याने एक्चुल में उसकी जो बोडी है वो कोमा में है यह देखकर जो 22 को लेके वहां से जम कर देता है और फिर होस्पिटल में जो की आखे खुलती है जहां जो की सोल एक्चुल में उसके कैट के अंदर चली गई है और 22 नंबर की जो लड स्विच्वेशन क्रियेट हो चुका है अभी जहां पे सोल वर्ड में तेरी को पता चलता है कि कोई तो एक सोल मिसिंग है पूरे पूरे इस जगा पे जहां जेरी तेरी को समझा देती है कि भाई तू धून ले वो सोल कौन सी है और पैचान करके ला ले ताकि हम लोग उसे देख रहा है यानि वो जो बजा रही है वैक्शल में उसे देख रहा है उसे महसूस कर रहा है क्योंकि यह फर्स टाइम और प्याया है इसमें 22 को मज़ा आने लगता है अब जो को जाना है रात के शो में जिस दिन का वो कब से इंतजार कर रहा था तो फिर 22 रेडी होता है और फिर 22 और जो जाते है हैर कट करवाने क्योंकि एक गलती हो जाती है इस वज़े से यह हैर कट कराने जाते है उसके दोस्त के यापे जहाँ पर वो कुछ लाइफ लेसंस उन लोगों को बाटता है जो की बहुत जादा अच्छा बताया गया है फिर इसकी पैंट फट जात है कि तुमें क्या सिर्फ बैंडी बजाते रहना है लाइफ में कोई गोल नहीं है कोई एम नहीं है तुमारे और तुम क्या पैसे कैसे कामाओगे डेली खाना कैसे खाओगे यह सारी चीज़े उसे बताते रहता है तो 22 कैसे तो करके उसके मा को समझा देती है जहाँ पर उस इसलिए वो वहां से भाग जाता है जिसके पीछे यह बिली याने आवारा जो लगा है और य दोना भागते जाते हैं तब ही वह पर होती है ते राकी एंट्री जो थेरा इन दोनों की बॉधि पूरी, बॉडि में से पूरी कुरी सोल लेकर अपने 27 में वारपी हो का जो बैच रहता है अक्टुल में जो की फुल्फिल सहीश वski उप特 소र मिज़ता है कि छिविशूच आध़ वी सब्सक्र इमाँं एक रात के लिए किया है, तो बस इतना इँ था, इतना है मेरा ड्रीम था, फिर जो पियानो बजाता है और ट्वैंटिटीटू को धूने वहांपे जोन में आ जाता है, जहां अब ट्वैंटिटीटू की सोल लॉस्ट हो चुकी है, वो लॉस्ट बन चुका एक तरह से, एविल पर भीजने के लिए अभी रेडी हो जाओ और मैं तुम्हें अर्थ पर भीज रहा हूँ जहां पर उसका बैज उसे दे देता है जो और फिर the great beyond में वापिस जाने लगता है याने death के बाद की जीवन में वो वापिस जाने लगता है तबी Jerry वहापे आती है और वो बताती है कि तुमने बहुत अच्छा काम किया है और यह हमारे लिए inspiration है इस वज़े से तुमें एक life का chance तो मिलना ही चाहिए जहाँ पे जो को वापिस उसके life में भेज देते है और फिर movie खतम हो जाती है जहाँ पे Terry कहता है कि movie खतम हो चुकी है अब तुम लोग घर पे निकल लो तो दोस्तो यह है soul जो आपको emotionally heart-touching last में एक छोटा सा message और पूरी movie में बहुत सारे message life के बारे में आपको बताती है emotional बहुत जादा करती है जैसे Pixar की बाकी फिल्म में करती है वैसी ही यह heart-touching film है आपने अभी तक अगर यह film नहीं देखी है तो जाके देख लो Hindi dub बहुत ही जल्दी आने वाला है ऐसे announce तो किया गया है तो जब release होगा उसके बारे में हम बात करेंगे आपको यह film कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बता देना लाइक कर देना इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब भी कर लेना Movies In चैनल को क्योंकि आए दिन हम ऐसे interesting और amazing contents लेके आते रहते तब तक के लिए देखते रहिए Movies In